Why Northern Hemisphere has more population than Southern Hemisphere इसको समझने के लिए हमें अर्थ की जोगरिफिकल लोकेशन को समझना पूरेगा देखें ये ब्लैक लाइन से एक्वेटर है जो कि अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है उपर वाले को हम Northern Hemisphere करते हैं नीचे को Southern Hemisphere तो जब हम इसको गौर से देखेंगे तब हम ये पाएंगे कि Northern Hemisphere में लैंड का जो हिस्सा है वो Southern Hemisphere से जादा है देखें हम लोक तो घुमा कर देखते हैं तो Northern Hemisphere का जो लैंड का हिस्सा है वो हमें जादा दिख रहा है इसका मतलब Northern Hemisphere में लैंड की मात्रा जादा होने के करण यहाँ पर population जादा है लैंड की मात्रा Northern Hemisphere में 68% है जबकि Southern Hemisphere में केवल 32% है तो around 2 गुना का डिफरेंस है लैंड के proportion में इसलिए Northern Hemisphere में population भी हम जादा observe करते हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना ना बूलें थैंक्यू